Hey guys, what's up and welcome back to gc 3.0, welcome back to Gravity Circle, welcome back to the sample paper series. और मेरे प्यारे बच्चों, मैं आप लोगों के साथ में sample paper सॉल्व कर रहा था एंड आप सभी लोग जानते हो कि जब हम लोग sample paper 1 सॉल्व करना शुरू किया है, ये हम लोग oswal publishers की बुक जो गुरुकुल है उसके sample paper सॉल्व कर रहे हैं। और पिछले लेक्चर में मैंने आपको 44 क्वेश्चंस सॉल्व करवा दिए थे। 44 क्वेश्चंस जो थे वो सेक्शन ए और सेक्शन बी के थे। अब आज के जो बचे हुए 10 क्वेश्चंस हैं वो assertion and reason, assertion, reason और पैराग्राफ वाले हैं। तो चलो गाइस शुरू करते हैं क्वेश्चन सॉल्व करना। पहले एक बार जरा देख लो कि क्वेश्चन क्या है। चलो क्वेश्चन से सीधे पढ़ना शुरू करते हैं। देखो दो स्टेटमेंट दे रखे हैं, एक को असर्शन बोला गया है, एक को रीजन बोला गया है। ठीक है, असर्शन क्या बोल रहा है? फ्लोरीन का बॉन्ड डिसोसिएशन इंथैल्पी लोअर होता है देन क्लोरीन। बिल्कुल ट्रू बात है, बिल्कुल सही बात है। फ्लोरीन और फ्लोरीन के बॉन्ड को तोड़ना हमारे लिए बहुत ज्यादा इजी होता है एज कंपेयर टू क्लोरीन और क्लोरीन के बॉन्ड को तोड़ना। क्यों ऐसा सर? ये नीचे रीजन में पढ़ लेते हैं। ये बोल रहा है that fluorine is more electronegative than chlorine. बिल्कुल ट्रू बात है। यानी ये दोनों स्टेटमेंट अपने अपने हिसाब से सही है। मतलब तुम्हारा असर्शन भी ठीक है, तुम्हारा रीजन भी ठीक है, ये दोनों स्टेटमेंट अपनी जगह पर ठीक है। लेकिन क्या ये रीजन इस असर्शन के लिए एक करेक्ट एक्सप्लेनेशन है? मतलब क्या ये वाला स्टेटमेंट यानी रीजन में लिखा गया स्टेटमेंट, क्या ये असर्शन के लिए एक करेक्ट एक्सप्लेनेशन है? तो मैं कहूंगा नहीं। क्यों? फ्लोरीन का क्लोरीन से ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होना इस बात को नहीं प्रूव करता कि फ्लोरीन को तोड़ना आसान है as compare to chlorine. Actually इसका रीजन पता है क्या है? इसका रीजन है स्मॉलर साइज। इसका रीजन क्या है? Smaller size of your fluorine atom. Fluorine atom का साइज बहुत ज्यादा छोटा होने की वजह से, छोटा होने की वजह से दो फ्लोरीन के एटम इतने नजदीक आ जाते हैं कि इनके इलेक्ट्रॉन एक दूसरे को रिपेल करते हैं और उस रिपल्शन की वजह से ये दूर चला जाता है। सो मेरे हिसाब से इसका जवाब क्या होना चाहिए? Both assertion and reason are true and reason is the correct explanation of, नहीं, ये गलत है, ये नहीं हो सकता। दूसरा, Both assertion and reason are true, बिल्कुल सही बात है, दोनों ट्रू है, सही बात है। And reason is not the correct explanation of A, बिल्कुल सही बात है, ये ऑप्शन के साथ मैं जाऊंगा। रीजन अपनी जगह सही है, असर्शन अपनी जगह सही है, लेकिन असर्शन को रीजन वाला स्टेटमेंट जस्टिफाई नहीं कर रहा है, तो ये जवाब सही है। मतलब अब आपको समझ में आ गई, इन क्वेश्चंस के लिए आपको एक डीपर नॉलेज की जरूरत है। सर डीपर नॉलेज कहां से मिलेगा? डीपर नॉलेज आपको कहां से मिलेगा? ये सारी बातें आपको सिर्फ और सिर्फ एनसीईआरटी पढ़ने से मिल सकती है, और प्रैक्टिस के लिए Oswal तो है ही। चलो आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 46 को देखते हैं। अबे क्या कर रहा है बे? हाँ जी, क्वेश्चन नंबर 46 देखते हैं। अब ये बोल रहा है कि quartz glass is crystalline and quartz is an amorphous solid. हम्म, क्या लगता है? मेरे हिसाब से ये स्टेटमेंट फॉल्स है। मुझे लगता है ये स्टेटमेंट गलत है, क्योंकि क्वार्ट्ज ग्लास बेसिकली एमॉर्फस होता है, तो ये तो स्टेटमेंट गलत है। सेकेंड रीजन पढ़ते हैं, quartz glass has no long range order. हाँ, ये स्टेटमेंट सही है, ये स्टेटमेंट सही है, क्योंकि ये स्टेटमेंट बढ़िया तरीके से इस बात को जस्टिफाई कर रहा है दैट तुम्हारा जो क्वार्ट्ज ग्लास होता है ये एमॉर्फस है, तुम्हारा क्वार्ट्ज ग्लास जो है ये एमॉर्फस है, इस बात को प्रूफ कर रहा है। तो A is false, R is correct. देखते हैं हमारे ऑप्शंस में हमें मिल रहा है क्या। A is false, R is true, option number D is correct. You can go with option number D, आप डी के साथ जाएंगे, ठीक है।
आगे बढ़ने से पहले एक बहुत ही ज़्यादा धमाकेदार अपडेट, जो कि ये EMERGE के बारे में। गाइज आप सब लोग जा, अ, सब जानते हैं कि अनअकैडमी पर हमारा एक EMERGE करके एक टेस्ट होता है, और अभी इस टेस्ट में आप अगर क्लास टेंथ और ट्वेल्थ के लर्नर हैं तो गाइज आप लोगों के लिए दिवाली स्पेशल आ रहा है। टॉप तीन जो आपके, अ, विनर्स होंगे उनको थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक का प्लस सब्सक्रिप्शन मिलेगा, वन टू वन मेंटोरशिप मिलेगी। एंड गाइज ये जो अनअकैडमी पर EMERGE होने वाला है, ये CBSE Term 1 exams के अकॉर्डिंग मॉक टेस्ट होने वाले हैं। आप चाहें तो इस पर भी जा सकते हैं। Class tenth science thirtieth October Saturday होगा, क्लास टेंथ मैथ्स थर्टी फर्स्ट अक्टूबर होगा, अगर आप commerce, economics and business studies के स्टूडेंट्स को जानते हैं तो गाइज उन लोगों के लिए भी बहुत एप्लीकेबल है। अगर आप Class 12 साइंस के हैं तो मैथ्स का 30 अक्टूबर, बायोलॉजी का 31 अक्टूबर, फिजिक्स का 1 नवंबर एंड chemistry का 2 ऑफ नवंबर को EMERGE टेस्ट होने वाला है। और अगर आप इसमें एक्सेल करते हैं तो आप लोगों को प्लस सब्सक्रिप्शन मिल जाएगा। तो गाइस देर किस बात की, EMERGE की link and total explanation description box में दे रखा है, अभी जाकर इसको चेकआउट करें।
अगला क्वेश्चन निपटाते हैं, क्वेश्चन नंबर 47 देखते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर 47 देखते हैं। Valency of noble gas is zero, true, बिल्कुल सही बात बोल रहा है ये। Noble gas possess complete octet, true, दोनों सही है। अब मुझे बस आपको ये दिमाग लगा के बताना है कि क्या ये रीजन इस स्टेटमेंट को करेक्टली जस्टिफाई कर रहा है। बताइए क्या ये रीजन इस चीज को करेक्टली जस्टिफाई कर रहा है? बिल्कुल कर रहा है ना। अरे वैलेंसी जीरो होने का मतलब है इसकी कंबाइनिंग पावर, इसकी कंबाइनिंग पावर जीरो है। अच्छा, कंबाइनिंग पावर जीरो कब होती है? जब ऑक्टेट पूरा होता है। अब इससे हलवा क्वेश्चन और क्या लोगे यार, भगवान से मिलोगे क्या? तो इसका जवाब क्या होगा? ए, असर्शन भी करेक्ट, रीजन भी करेक्ट, और रीजन इस असर्शन का एकदम करेक्ट वाला एक्सप्लेनेशन है। सो ऑप्शन नंबर ए के साथ में जाऊंगा। अगला सवाल मैं देखूंगा क्वेश्चन नंबर 48 में चेकआउट करूंगा। बुडुरुम बुडुरुम। चलिए question number 48, let's check out. The dissolution of acetone in chloroform is an exothermic process. हाँ जी, हमने पढ़ा ही है, जब भी आप एसीटोन को क्लोरोफॉर्म में डिसॉल्व करते हो हीट निकलती है, एक्सोथर्मिक प्रोसेस है। ट्रू, मैं इसे सही मानूंगा, एकदम सही प्रोसेस है। लेकिन क्यों? हम दूसरा स्टेटमेंट पढ़ते हैं। Hydrogen bonding occurs between acetone and chloroform molecule on mixing the tube. ये भी ट्रू है, बिल्कुल ट्रू है। क्लोरोफॉर्म में जो एक हाइड्रोजन होता है, ये एसीटोन में जो सी डबल बॉन्ड ओ होता है उसके साथ में एक हाइड्रोजन बॉन्डिंग क्रिएट करता है। और बेटा हाइड्रोजन बॉन्ड कब बनेगा? हाइड्रोजन बॉन्ड क्या करेगा? स्टेबिलिटी देगा। जब हाइड्रोजन बॉन्ड का फॉर्मेशन होगा, जब आपके हाइड्रोजन बॉन्ड का फॉर्मेशन होगा, ये उसको स्टेबिलिटी देगा। ये उसको क्या देगा? ये उसको स्टेबिलिटी देगा। और जब स्टेबिलिटी देगा तो एनर्जी कम करेगा। अगर स्टेबिलिटी बढ़ी तो एनर्जी कम हुई, एनर्जी कम हुई तो एनर्जी निकली, मतलब एक्सोथर्मिक प्रोसेस। मतलब असर्शन भी ठीक है, रीजन भी ठीक है, और ये रीजन ने इस असर्शन को ठीक से एक्सप्लेन करा, मतलब ये पॉइंट भी सही है। तो मेरे ख्याल से मुझे इसमें ए के साथ ही जाना चाहिए। हाँ देखो ए के अंदर हम लोग जाएंगे, असर्शन रीजन ट्रू है और रीजन करेक्ट एक्सप्लेनेशन है आपके असर्शन का। फैक्ट, बढ़िया, मस्त। 49 क्वेश्चन, चलो बहुत बढ़िया, मजा आ रहा है। हाँ जी, ethanol is a weaker acid than phenol, बिल्कुल सही बात है, ट्रू। क्यों? क्योंकि इथेनॉल के अंदर C H three C H two O H होता है, जिसमें ये ऑक्सीजन एक S P three hybridised carbon से जुड़ा हुआ होता है और इसे यहां पर किसी भी प्रकार का रेजोनेंस करने का यहां पर इसके पास में कोई ऑप्शन नहीं है। ये अपने इस डबल, अ, लोन पेयर इलेक्ट्रॉन को कहीं डीलोकलाइज नहीं कर सकता। लेकिन अगर मैं यहां पर आपसे फिनॉल की बात करूं, अगर मैं आपसे यहां पर फिनॉल की बात करूं तो फिनॉल का जो OH है, अब आप देखो यहां पर ऑक्सीजन इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप तो है, लेकिन ये एक sp2 hybridised carbon होने की वजह से ये इससे इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करेगा, तो ये इलेक्ट्रॉन यहां पर ट्रांसफर कर देगा। तो रेजोनेंस होने की वजह से आपको कभी नेगेटिव चार्ज यहां, कभी यहां, तो कभी यहां दिखाई देगा। यहां पर डबल बॉन्ड बन जाएगा ऑक्सीजन के साथ में, एक लोन पेयर, और यहां पर आ जाएगा हाइड्रोजन। अब ये ऑक्सीजन के पास में यहां पर एक पार्शियल पॉजिटिव कैरेक्टर आ गया, क्योंकि इसने अपना लोन पेयर इसको ट्रांसफर कर दिया। तो ये ऑक्सीजन बदमाश क्या करेगा, ये हाइड्रोजन का इलेक्ट्रॉन खींच के H positive इससे दूर भगा देगा। तो ये बात बिल्कुल सही है कि फिनॉल इथेनॉल से ज्यादा एसिडिक है। अब इसका reason, sodium ethoxide may be prepared by the reaction of ethanol with aqueous NaOH। क्या लगता है, क्या लगता है सोडियम इथॉक्साइड को आप इथेनॉल के साथ NaOH की रिएक्शन करके आप इसे बना सकते हो। बेटा ये बेसिकली क्या बोल रहा है कि ये सोडियम इथॉक्साइड सॉल्ट है और इथेनॉल को ये एसिड मान रहा है और एक्वस NaOH को ये बेस मान रहा है, मतलब ये न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन बोल रहा है। तो जरा दिमाग लगाओ कि क्या होना चाहिए, ये सोचो। ये गलत है, ये वाला स्टेटमेंट गलत है। क्यों? क्योंकि सोडियम अपना इथेनॉल एक कमजोर एसिड है, एक वीक एसिड है, और वीक एसिड कभी एक्वस के साथ रिएक्ट नहीं करता। इसके लिए आपको विगरस कंडीशन चाहिए। तो असर्शन को तो मैं ट्रू मानूंगा, लेकिन रीजन को मैं फॉल्स मानूंगा। तो अकॉर्डिंगली मेरे को इसका आंसर ढूंढना पड़ेगा। Assertion is true, reason is false, correct. Assertion is true, reason is false. तो ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट होगा। तो गाइस यहां पर असर्शन एंड रीजन खत्म हो गए।
सेक्शन सी की तरफ चलते हैं। पांच मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन मिलेंगे, कोई से पांच, ओ सॉरी छह मिलेंगे, कोई से पांच अटेम्प्ट करना है। क्वेश्चन नंबर वन, अ, फिफ्टी देखो, ये क्या बोल रहा है, ये बोल रहा है कि जो तुम्हारा हीलियम है is used for filling meteorological balloons. हाँ जी, क्योंकि हल्की गैस होती और कहाँ, क्रायोजेनिक एजेंट है ये, ये मैंने डायरेक्टली पढ़ाया था आपको, तो ये होना चाहिए मेरा answer. And in gas cooled nuclear reactor, noble gas वहां भी यूज होती है, ये भी होता है। सो डायरेक्ट क्वेश्चन आया, सिंपल सिंपल NCERT के अंदर ये डायरेक्ट क्वेश्चन दे रखा है, in the uses of noble gases, in the uses of noble gases, जो तुम्हारे नोबल गैसेस के यूजेस हैं उसमें ये पॉइंट डायरेक्ट दिया हुआ है। डायरेक्ट क्वेश्चन आया था, इजी क्वेश्चन आया था बहुत, A and B is the correct answer. अगला क्वेश्चन देखते हैं। अरे तो रिपीट हो गया, ये भी प्रीवियस लेक्चर में मैंने कराया था कि कार्बोहाइड्रेट का कौन सा पार्ट नहीं, तो मैंने कहा था लॉन्ग कार्बोहाइड्रेट का जब आप लोग हाइड्रोलिसिस करोगे तो हाइड्रोलिसिस कर पे पॉलीहाइड्रोक्सी कीटोन्स नहीं मिलते, बाकी सब मिलते हैं। तो इसका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है, इसको मैं पिछले लेक्चर में बता चुका हूँ, सॉरी ये रिपीट हो गया। आ, ये क्वेश्चन बड़ा मजेदार लगा मुझे, देखो ये बोल रहा है इस कंपाउंड में, ये कंपाउंड में अभी ठीक तरीके से लिख देता हूँ, C H two double bond C H single bond C H two O H, ये इनमें से कौन सा नहीं है? प्राइमरी, देखो ये कार्बन, इस कार्बन को देखो, इस कार्बन से फंक्शनल ग्रुप जुड़ा हुआ है, इसके बाद में एक हाइड्रोजन यहाँ, एक हाइड्रोजन यहाँ और एक ये पूरा अल्काइल ग्रुप, तो ये प्राइमरी कार्बन तो है डेफिनेटली, ये कार्बन एक प्राइमरी कार्बन है। फिर मोनोहाइड्रिक, क्योंकि सिर्फ एक OH है इसलिए मोनोहाइड्रिक भी है, और अलाइलिक क्योंकि ये कार्बन प्राइमरी के साथ साथ sp3 hybridised है और ये एक ऐसे कार्बन से जुड़ा हुआ है जो कि sp2 है, तो ये अलाइलिक भी है। तो ये बस विनाइलिक नहीं होगा, विनाइलिक में आपका फंक्शनल ग्रुप ऐसे कार्बन से कनेक्ट होना चाहिए जो sp2 hybridised हो, मतलब ऐसा, तो ये विनाइलिक नहीं है। तो do not describe में हम विनाइलिक पर क्लिक करेंगे, आगे बढ़ेंगे। अब अगले तीन क्वेश्चन पैराग्राफ के हैं, तो चलो पैराग्राफ स्टडी करो, रीड आउट मारो एक बार पैराग्राफ को। Point defect plays an important role in determining the physical property of most crystalline substance. ठीक है, बकवास। Most notably those controlling the transport of matter and the properties that stem from it. ठीक है, बकवास। Even a crystal of high purity under conditions of no irradiation contain point defect in thermal equilibrium. Good point. मतलब कि कोई भी सॉलिड अगर आपको अल्ट्रा प्योर भी दिख रहा है तो भी उसके अंदर डिफेक्ट होंगे। Some lattice systems are vacant, कुछ लेटाइस सिस्टम यहां से वैकेंट हो जाते हैं। And some atom are displaced, कुछ एटम डिस्प्लेस कर जाते हैं from their normal lattice site into interstitial position और on to wrong lattice point. मतलब पूरा पूरा ये पॉइंट डिफेक्ट के ऊपर बता रहा है। मतलब ये स्टेटमेंट पढ़ते ही आपके माइंड में एक तो शॉटकी आ जाना चाहिए, एक फ्रैंकल आ जाना चाहिए, एक मेटल एक्सेस आ जाना चाहिए, एक मेटल डेफिशिएंट आ जाना चाहिए, फाबरे सेंटर आ जाना चाहिए। इतने में मेरे ख्याल से हमारे क्वेश्चंस बन जाएंगे। ये सब अगर आपको आता है तो आप इसके सवाल बना सकते हो। सवाल क्या बोल रहा है, अच्छा आगे और दे रखा है, सॉरी आगे और दे रखा है, और पढ़ते हैं, अभी तो और पिक्चर बाकी है मेरे दोस्त। For stoichiometry compound of high purity the concentration of these point defect are very low. ठीक है, मतलब अगर प्योरिटी ज्यादा होगी तो डिफेक्ट की मात्रा कम होगी, पर होंगे even at temperature up to melting point. ठीक है, a meaningful model then is to consider the crystal as a solvent containing a very high dilute solution of simple individual vacancy and indi-, uh, interstitials. Long range interaction among the defect with impurity, uh, and with impurity atom and short range interaction that produce pair or other cluster can be introduced in a first order approximation. ठीक है, ये पूरा एक डिफेक्ट के ऊपर पैराग्राफ है। हम सवाल की तरफ तो चलें, फिर सवाल पढ़ के अगर हमको लगेगा तो फिर एक बार पैराग्राफ की तरफ जाएंगे। अच्छा एक बात ध्यान रखना है, तुम्हारा इंग्लिश वाला पैराग्राफ नहीं, उसको अंग्रेजी वाला पैराग्राफ मत समझ के बैठ जाना, ठीक है ना। क्वेश्चन पढ़ो, which of the following, नहीं, which one of the given below statement is wrong, wrong about Frenkel defect. Frenkel defect के लिए रॉन्ग क्या होगा भाई? फ्रैंकल डिफेक्ट के अंदर it is a combination of vacancy. हाँ जी, ये तो ट्रू पॉइंट है भाई। देखो इंटरस्टिशियल में क्या होगा, फ्रैंकल डिफेक्ट में एक केटायन या एक एनायन अपनी पोजीशन को छोड़ेगा, छोड़ेगा तो वैकेंसी बनेगी और किसी इंटरस्टिशियल स्पेस में आके बैठ जाएगा तो इंटरस्टिशियल डिफेक्ट, ये तो ट्रू है। Cation leave their actual lattice and occupy the interstitial space, ये पॉइंट भी एकदम ट्रू है। डेंसिटी रिमेन द सेम, अरे जब केटायन जा ही नहीं रहा है तो ये भी ट्रू पॉइंट है। तो रॉन्ग क्या हुआ? क्रिस्टल की डेंसिटी इंक्रीज होती है? नहीं, क्रिस्टल की डेंसिटी सेम रहती है, डी पॉइंट। पैराग्राफ ने क्या बनाया? बेवकूफ बनाया, बेवकूफ बनाया, पैराग्राफ ने हमको बेवकूफ बनाया। क्वेश्चन तो सीधा था, हो सकता है अगले क्वेश्चन में हमें डर आए, देखते हैं अगला क्वेश्चन हमें शायद डरा दे। Which of the following is an interstitial void? अब बच्चे देख के डर जाएंगे, सर इंटरस्टिशियल वॉइड का मतलब, अबे तुम्हारे पास में एक बहुत बड़ा क्रिस्टल है, मान लो बहुत बड़ा क्रिस्टल है, उसमें छोटे-छोटे यूनिट सेल बने, ये देखो ये छोटे-छोटे क्या बने उसमें, यूनिट सेल। अब टेट्राहेड्रल वॉइड होगा तो यूनिट सेल के अंदर होगा, ऑक्टाहेड्रल वॉइड होगा तो वो या तो दोनों से शेयर्ड होगा या इनके बीच होगा, लेकिन अल्टीमेटली है तो वो इस क्रिस्टल के अंदर ही ना, तो इंटरस्टिशियल वॉइड है दोनों, दोनों के अंदर पोजीशन खाली रहती है, तो both A and B, tetrahedral void हो या ऑक्टाहेड्रल वॉइड हो, है तो वो इंटरस्टिशियल वॉइड ही ना, तो इसीलिए बेवकूफ बनाया, बेवकूफ बनाया पैराग्राफ ने हमको बेवकूफ बनाया। Now this type of defect arises due to absence of equal number of cation and equal number of anion from the lattice side in the crystalline solid of AB type and lower the density. Short की भाई फ्रैंकल नहीं होगा। वैकेंसी और इंटरस्टिशियल जो होते हैं यूजुअली ये नॉन आयोनिक के लिए यूज किए जाते हैं वर्ड, ये वर्ड नॉन आयोनिक के लिए यूज किए जाते हैं, आयोनिक के लिए शॉर्ट की यूज किया जाता है। तो गाइस इसी के साथ you have reach the end of the document, मतलब हमारा sample paper खत्म हो गया एंड आई होप आपको मजा आया होगा। अब आपको इस वीडियो के एंड में बताना है कि 55 सवाल में से 55 में से आपके कितने सही हुए। मेरे को ये नहीं जानना है कि सर मैंने पहले सेक्शन में मुझे 25 में से 20 करने थे, दूसरे में भी मेरे को, अम, 24 में से 20 करने थे और इसमें मेरे को 4 करने थे, मेरे को 45 क्वेश्चन करने थे, 45 में 45 में से मेरे कितने सही हुए, नहीं मुझे वो नहीं जानना है, मुझे सिर्फ ये जानना है कि 55 में से आपके कितने सही हुए। ठीक है, तो चलो अगला sample paper जल्दी लेके आऊंगा, अगला sample paper हम लोग जल्दी सॉल्व करना स्टार्ट करेंगे। इसको देख लीजिए, कोई डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में लिखना। सो तब तक के लिए bye bye, take care, good night and have a great day मेरे लाडलो।